अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome back to another vlog. आज के Vlog का सीन कुछ ऐसा है कि आज के Vlog में आपका भाई आपको दिखाने लगा है बहुत खूबसूरत किस्म की गाड़ी और आपके भाई की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट गाड़ी थी। बहुत ढूंढी ये गाड़ी नहीं मिली, बट आज हम जिस शोरूम पे अवेलेबल हैं यहाँ पे ये अवेलेबल थी। लास्ट में आपको शोरूम की डिटेल भी बता देंगे कहाँ पे आप आके इस गाड़ी को देख सकते हैं, बाई करना चाहे तो वो भी आप कर सकते हैं इजीली। बहुत मज़े की गाड़ी है, फुल ऑप्शन है भाई, बहुत ही ज़्यादा ऑप्शन है इसमें। ऑप्शंस कितने बैठ जाऊंगा तो रात हो जाएगी। आपको दिखाते हैं, साथ साथ आपको लेके चलते हैं, एक एक चीज़ प्रॉपर डिटेल से दिखाते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि आपको प्रॉपर डिटेल मिल सके। पहले आपको ज़रा इसके दर्शन तो करवा दें, ये आप चेकआउट कर सकते हो। यार क्या खूबसूरत ब्यूटी है, आप पहचान तो गए होगे भाई, ये है Toyota Corolla hatchback. ये बेसिकली Corolla की आ, क्या कहते हैं नेक्स्ट जनरेशन है जो कि पाकिस्तान में अभी तक नहीं आई, बट ये बाहर की कंट्रीज़ में काफ़ी टाइम की आ चुकी है। 2020 मॉडल है। आपको पता है कि भाई बाहर की कंट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा पहले ही चीज़ें आ जाती हैं, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा लेट आती हैं। आपको प्रॉपर डिटेल से दिखाते हैं। सबसे पहले आते हैं ज़रा इसके हेडलैम्प की तरफ, तो आप इसके हेडलैम्प चेकआउट कर सकते हो। स्मोकी शेड दिया गया जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है इसको, और ये बेसिकली एलईडी हेडलैम्प्स इसमें मौजूद हैं। बाकी फ्रंट बम्पर पे आ जाते हैं तो आप पहले इसकी ग्रिल चेकआउट कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा बड़ी ग्रिल है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। इसमें पियानो ब्लैक के जो टचेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं। साइड पे पियानो ब्लैक आपको मिल जाएगा और मैट ब्लैक में इसकी ग्रिल मौजूद है जो कि काफ़ी ज़्यादा एक कॉम्बिनेशन फिट लग रहा है। और पार्किंग सेंसर्स मौजूद हैं और यहाँ पे आपको Corolla का भी आप चेकआउट कर सकते हो, ये सी शेप बना हुआ आपको लोगो ही मिल जाएगा। ब्लू हाईलाइट्स हैं, आप ये समझ जाओ कि भाई ये हाइब्रिड है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है फ्रंट से। और यहाँ पे आपको इसका साइड टर्न सिग्नल मिल जाएगा, ठीक हो गया। और यह है कोई इसकी फ्रंट से लुक। साइड प्रोफाइल की तरफ आते हैं, आपको इसकी साइड प्रोफाइल चेकआउट करवाते हैं। ये आप चेक कर सकते हो इसकी कुछ साइड प्रोफाइल। यहाँ पे आपको हाइब्रिड की बैजिंग मिल जाएगी। ब्रिजस्टोन की इसमें टायर इंस्टॉल है। अलॉय व्हील्स की अगर हम बात करें तो यहाँ से प्रोफाइल चेकआउट कर सकते हैं। कहाँ पे गई भाई, यहाँ पे two zero five fifty five R sixteen की इसमें प्रोफाइल है जो कि बहुत ही अच्छी प्रोफाइल है। काफ़ी थोड़ी सी लो प्रोफाइल है तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा अच्छी लुक आ रही है। और उससे मेरे की तरफ आ जाते हैं तो आप देख सकते हो डुअल टोन के साथ है। यहाँ पे आपको नीचे मैट ब्लैक फिनिश मिलेगी, ऊपर आपको बॉडी कलर दिया गया है और यहाँ पे आपको साइड टर्न सिग्नल भी दिया गया। चलें इसके डोर को ओपन करते हैं, आपको ज़रा इसके इंटीरियर भी दिखाते चलें साथ साथ। इसके डोर का चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको वाइट स्टिचिंग दी गई है जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको लेदर का यूज़ किया गया जो कि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है, काफ़ी अच्छी चीज़। मतलब आपको एक एक चीज़ में प्रॉपर फील हो रहा है कि आप वाकई किसी प्रीमियम गाड़ी में बैठे हो। बाकी स्पीकर मौजूद है, बॉटल होल्डर। इधर आ जाए तो पावर विंडोज आपको मिल जाएंगी, विंडो लॉक का बटन है, डोर लॉक अनलॉक का बटन है, रिट्रैक्टेबल ORVM के कंट्रोल्स हैं। और डोर ओपनर की तरफ आए तो ये आप देख सकते हैं अल्यूमिनियम फिनिश में है ये, ठीक हो गया। और ये है भाई कुछ इसका इंटीरियर, यार बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत इंटीरियर। आप अंदर बैठेंगे प्रॉपर आपको डिटेल से बताएंगे। आप इसकी सीट भी चेकआउट कर सकते हो, प्रॉपर बकेट टाइप इसकी सीट्स है क्योंकि ये स्पोर्ट्स वर्जन है तो इसमें आपको हर चीज़ मतलब प्रॉपर मिलने वाली है, ठीक हो गया। ज़रा फ्रंट डोर क्लोज करते हैं, आपको ज़रा रियर डोर से भी लुक दिखा देते हैं। आप रियर से भी इसके डोर की लुक चेकआउट कर सकते हो।
और ये रियर सीट्स इसकी और प्रॉपर फैब्रिक पे मौजूद है और टेक्सचर भी इसमें मौजूद है। आइसोफिक्स के माउंट हैं, सीट बेल्ट मौजूद है, आर्मरेस्ट मौजूद है, पीछे तीन हेडरेस्ट दिए गए हैं। प्रॉपर मतलब आपको हर चीज़ ईजिली यहाँ पे मिलेगी, ठीक हो गया। बाकी लेग रूम भी आप चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा लेग रूम मौजूद है। चलें बंद करते हैं और अब आते हैं ज़रा इसकी रियल लुक की तरफ। तो आप रियर से ज़रा चेकआउट करो यार, क्या खूबसूरत लुक है। अब लाइट्स ऑन कर दी हैं, अब तो भाई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। टेल लैम्प की तरफ आते हैं तो आप इसके टेल लैम्प देख सकते हो, लावा स्टाइल में इसके टेल लैम्प है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत टेल लैम्प है ये, ठीक है। और थोड़ा सा स्मोकी शेड दिया है उसकी वजह से इसकी जो स्पोर्टीनेस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, ठीक हो गया। बाकी 16 इंच के आपको बताया था अलॉय व्हील्स हैं, काफ़ी खूबसूरत अलॉयज़ हैं, ठीक है। यहाँ पर रिफ्लेक्टर मौजूद है और बैक भी पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं। पियानो ब्लैक का जो टच है बहुत ही ज़्यादा स्पोर्टी लुक दे रहा है इसको रियर से। बाकी आपको रियर पे चेकआउट कर सकते हो Toyota का लोगो और काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन में, इसी में कैमरा भी मौजूद है। बाकी रियर पे आपको वाइपर मिल जाएगा, स्टॉप लैम्प मौजूद है, ऊपर आपको शार्प इन एंटीना और छोटा सा यहाँ पे स्पॉइलर भी दिया गया है। चलिए इसके ट्रंक को ओपन करते हैं, आपको ज़रा इसका ट्रंक भी दिखाते चलें। ये आप ज़रा इसका ट्रंक भी चेकआउट कर सकते हो, कुछ इस तरह भाई ओपन हो जाता है इसका ट्रंक। अगर हम यहाँ पे आ जाएँ तो नीचे चेकआउट कर लेते हैं हम, ठीक है। यहाँ पे टूल किट वगैरह मौजूद है, आप चेकआउट कर लो। यहाँ पे थोड़ा सा डीप है, इस वजह से आपका जो लगेज है वो काफ़ी ज़्यादा इसमें आ जाएगा, ठीक है। बाकी इसको बंद कर देते हैं, ठीक है। आपको ट्रे भी मिल जाएगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप कुछ छोटी मोटी चीज़ें रखना चाहो तो आप रख सकते हो। ट्रंक को बंद कर देते हैं। रियर यार लुक जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और रियर से स्पोर्टीनेस जो है इसकी ना वही लग रहा है कि वाकई बहुत ही ज़्यादा स्पोर्टी गाड़ी है, ठीक है। बाकी मुझे गाड़ी में एक चीज़ काफ़ी अच्छी लगी कि इसके जो कट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रोनाउंस्ड हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो उसके कट्स, ठीक है। उसके साथ साथ ये आप कट चेक करो, ठीक है। बॉडी शेप जो है ना गाड़ी की बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है, ठीक है। मुझे लगता है अगर ये पाकिस्तान में लॉन्च हो जाए तो बहुत ही ज़्यादा धमाका करने वाली है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत किस्म की गाड़ी है। Toyota Corolla तो भाई वो तो Pakistani यों की वैसे ही जान है, ठीक है। और हैच तो वो तो भाई मतलब आप समझो कि जो यंग जनरेशन है वो तो हैच को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती है, ठीक है। और ऊपर से हाइब्रिड हो तो आपके सारे मज़े पूरे हो जाते हैं, Average भी मिलेगी आपको, पावर भी मिलेगी, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी इसके इंटीरियर में चलते हैं और वहाँ पर जाके बाकी की डिटेल चेकआउट करते हैं, फिर आपको बताते हैं कि आगे का क्या सीन है। वैसे हम आ चुके हैं Toyota Corolla Sports के इंटीरियर में। यार बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत इंटीरियर है, मेरा तो भाई दिल खुश हो गया इस इंटीरियर को देख के। एक तो भाई ये पूरा लेदराइट डैशबोर्ड है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लुक दे रहा है। उसके साथ साथ यार मतलब हर चीज़ आपको, मैं जिस चीज़ को टच कर रहा हूँ मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील हो रही है। ऐसा नहीं लग रहा है कि यार ये एक Toyota फैमिली गाड़ी है तो आपको प्रीमियमनेस नहीं मिलेगी, बट बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है। अगर मिसाल के तौर पे मैं अभी किसी मर्सिडीज़ में बैठा हूँ तो मुझे वो वाली फील आ रही है कि बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी है, ठीक है। सबसे पहले आते हैं ज़रा इसके स्टीयरिंग व्हील की तरफ, तो आप इसका स्टीयरिंग व्हील चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल्स हैं इसमें, ठीक है। यहाँ से आप देखें वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं, वॉइस कमांड का ऑप्शन है। यहाँ पे आपको Toyota का लोगो मिल जाएगा। छोटे छोटे हाईलाइट्स हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, जैसे कि ये एल्यूमिनियम फिनिश आपको दी गई है, लेदराइज स्टीयरिंग व्हील है, ठीक है। और इधर आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा, अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल इसमें मौजूद है जो कि मुझे काफ़ी अच्छी बात लगी है। बाकी उसके साथ साथ यहाँ पे आ जाएँ, आपको मिल जाएगा भाई lane descent assist radar system. और इधर आते हैं हेडलाइट के कंट्रोल, नॉर्मल वाइपर के कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे। और इधर आ जाते हैं, यहाँ पे आपको बटन्स दिए गए हैं जैसे कि ये ट्रैक्शन कंट्रोल के साथ साथ ऑटो हेडलैम्प्स हैं, उसके साथ साथ हेडलाइट के लेवल को भी आप सेट कर सकते हैं ऊपर नीचे जहाँ पे भी आप सेट करना चाहें। मीटर की लुक की बात करें तो यार अगेन बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक है, ठीक है। उसके साथ साथ मिनिमम टच जो इसके डायल के ऊपर दिया गया बहुत ही ज़्यादा इसको एक स्पोर्टी लुक दे रहा है, जो कि मुझे तो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगा। बाकी मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपको किस तरह का लगा इसका मीटर डायल। बाकी सात हज़ार आर पी एम है, वन एटी की इसकी टॉप स्पीड है। उसके साथ साथ यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको क्या कहते हैं हीट और फ्यूल गेज आपको मिल जाएगा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको भी छोटी स्क्रीन भी मिल जाएगी जिसमें काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहा है और अभी आपको दिखा रहे हैं कि इसका डोर ओपन है। अब आते हैं ज़रा इसके थोड़ा सा इस तरफ और आपको यहाँ से दिखाते हैं क्या क्या यहाँ पे मौजूद है। सबसे पहले जो मैं चीज़ नोटिस कर रहा हूँ वो ये आप एल्यूमिनियम की फिनिश देख सकते हैं जो अराउंड the front इसके डैशबोर्ड पे है, मतलब बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लुक दे रही है। बाकी यहाँ पे भी आप चेकआउट कर सकते हो इसके फ्रंट जो एसी है और इसके जो एंड्रॉइड यूनिट है इसकी दोनों के साउंड पे आपको मिल जाएगी। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लुक दे रही है। उसके साथ साथ पियानो ब्लैक फिनिश भी बहुत ही ज़्यादा आला लुक आ रही है, पियानो ब्लैक फिनिश की आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी नीचे आते हैं, यहाँ पे आपको डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है भाई। हैजल लाइट का बटन मौजूद है और एसी वेंट आप चेकआउट कर सकते हो। एसी के थ्रू बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। इसी बात है वन पॉइंट एट लीटर इंजन है, काफ़ी पावरफुल इंजन है, तो एसी तो काफ़ी कमाल का ही होने वाला है, ठीक है। बाकी मैं इसके एंड्रॉइड यूनिट की बात करूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, टच काफ़ी अच्छा, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। बाकी इसमें एप्पल कार पे और एंड्रॉइड ऑटो दोनों मौजूद हैं, ठीक है। और इसको ओपन कर लेते हैं सनशेड को, तो इसमें वेंटी मिरर मौजूद है, बाकी ऊपर लाइट्स मौजूद हैं, ठीक है। इस तरह भी सनशेड में वेंटी मिरर मौजूद है लाइट के साथ, ठीक हो गया। रियर व्यू मिरर है, ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटरिंग सिस्टम है जो कि आप इसके मिरर में चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। मतलब ईच एंड एवरीथिंग इसमें मौजूद है। S R S air bag दिए गए हैं, मल्टी एयर बैग्स हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर ओपन कर लें इसके ग्लव बॉक्स हो तो इसमें भी काफ़ी अच्छी स्पेस मौजूद है। वैसे हम देखते हैं कि डैशबोर्ड की ऊपर वाली जो लेयर होती है बट वो लेदर में होती है, बट इसमें यह है कि फ्रंट जो पूरा पूरी साइड है ना पूरी लेदर में है, जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रही है। बाकी डोर पर भी लेदर मौजूद है और फुल ब्लैक आउट इंटीरियर बहुत ही ज़्यादा चस देता है भाई, ठीक है। और इसका जो रूफ है वो बेसिकली डार्क ग्रे के साथ है, ब्लैक और डार्क ग्रे का कॉम्बिनेशन वैसे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक हो गया। अब आते हैं ज़रा नीचे, तो यहाँ पे भी छोटी सी स्पेस मौजूद है। उसके साथ साथ पीछे आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत एक ट्रिम दी गई है, एक पूरा पैनल है जिसमें आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मौजूद है। यहाँ पे आपको ईवी मोड मिल जाएगा, ड्राइव मोड सेलेक्ट कर सकते हैं, तीन इसमें ड्राइव मोड है, ठीक है। और उसके साथ साथ electronic parking brake with brake hold का फंक्शन दोनों यहाँ पे मौजूद है। और यहाँ पे भी एल्यूमिनियम फिनिश दी गई है जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लुक दे रही है। उसके साथ पियानो ब्लैक फिनिश है और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं लेदराइट भी दिया गया स्टिचिंग के साथ। पीछे आते हैं तो कप होल्डर्स दिए गए हैं, आर्मरेस्ट में काफ़ी अच्छी स्पेस मौजूद है, ट्वेल्व वाट की आउटलेट है, ठीक है। और यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं ये प्रॉपर लेदर में इसकी आर्मरेस्ट मौजूद है। सीट्स की बात करें तो यार बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सीट्स हैं और स्पोर्ट्स सीट्स हैं, क्योंकि बेसिकली ये स्पोर्ट्स वर्जन है तो इसमें आपको हर चीज़ मतलब प्रॉपर मिलेगी, ठीक है। आप चेकआउट कर सकते हो। एक तो फैब्रिक की सीट्स हैं ऊपर के, बकेट टाइप सीट बहुत ही ज़्यादा आपको पता है कि चस करवाती हैं, ठीक हो गया। बाकी ये है कुछ इसका इंटीरियर, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्रीमियम इंटीरियर है इसका।
बाकी व्यूअर्स अब ज़रा इसका पॉइंट ओपन करते हैं, आपको ज़रा इसका इंजन बताते हैं, फिर इसकी डिटेल बताते हैं कौन सा मॉडल है, क्या सीन है, ठीक है। मेरी तरफ से ये गाड़ी यार फुल ऑन लेवल की चीज़ है, ठीक है। अगर आप बाई करना चाहो तो आप डेफिनेटली इसको बाई कर सकते हो, बहुत ही मज़े का ऑप्शन है। बाकी ज़रा बाहर चलते हैं, आपको ज़रा इसका पॉइंट ओपन करके इसका इंजन वगैरह भी दिखाते हैं, फिर सारी डिटेल आपको लास्ट में बताते हैं। अब व्यूअर्स दिखाते हैं आपको इसका हार्ट मीन्स इसका इंजन। ये है भाई 1.8 लीटर हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ इंजन। Toyota के इंजन वैसे ही हम सबको पता है कि बहुत ज़्यादा रिलायबल होते हैं। 1.8 लीटर इंजन है ये, बहुत ही ज़्यादा मज़े का, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल इंजन है। इसमें ये होता है ना कि हाइब्रिड टेक्नोलॉजी जो है वो आपको ज़रा Average को बेहतर करती है, आपकी पावर को इंक्रीज़ करती है। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा, मैं तो बहुत ज़्यादा प्रेफर करता हूँ कि या आप प्लग इन हाइब्रिड ले रहे हैं, आप सिंपल हाइब्रिड भी लेते हो तो वो भी बहुत ही मज़े की चीज़ होती है। 2020 मॉडल है, 2023 की इम्पोर्ट है, अभी फ्रेश इम्पोर्ट है, बिल्कुल ब्रांड न्यू आप चेकआउट कर सकते हो यार। आपको मतलब इसका इंजन पे ही देख के समझ आ जाएगी कि गाड़ी ब्रांड न्यू है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ 44,000 चली हुई है, ठीक हो गया। और फोर्थ ग्रेड की गाड़ी है, ठीक हो गया। अभी ज़रा इसके पॉइंट को बंद करते हैं और आपको ज़रा डिटेल बताते हैं एक दफ़ा प्रॉपर। चलें बस अब आपको बताते हैं भाई इस ब्यूटी की डिटेल। ये है Toyota Corolla Sports 1.8 litre hybrid engine के साथ है, फोर ग्रेड की गाड़ी है, ठीक है। 2020 मॉडल है, 2023 इम्पोर्ट है, ठीक है। और ये मौजूद है, यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा एम डी के कार स्टॉप पे। ई एलेवन में इनका शोरूम है और माशाल्लाह इनके पास बहुत ही अट्रैक्टिव कार्स होती हैं, आप चेकआउट कर सकते हो एक दफ़ा। आपको ज़रा शोरूम की मैं ओवरव्यू दे देता हूँ, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव कार्स होती हैं। फ़िलहाल हम इस पर फोकस करते हैं भाई, बहुत ही मज़े की प्रीमियम किस्म की गाड़ी है ये, ठीक है। आपके भाई को दिल को लगी है गाड़ी। आ, बाकी आपने इसकी कोई भी डिटेल लेनी हो तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, आप इजीली वहाँ से इसकी सारी डिटेल्स ले सकते हैं, ठीक है। और कॉल करके इनसे प्राइस भी कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। प्राइस मैं इसलिए मेंशन नहीं करता कि यार आपने उनके साथ जो डील करनी है आप इजीली डील कर लो, ठीक है। बाकी गाड़ी बहुत ज़्यादा मज़े की है, 44,000 चली हुई है तो यार बस लाइक अ ब्रांड न्यू है, ठीक है। और ये पाकिस्तान में अभी चली भी नहीं है, यहाँ पे शोरूम पे खड़ी हुई है, ठीक है। जिस बंदे ने बाई करनी है वो डेफिनेटली विजिट कर सकता है। बाकी व्यूअर्स उम्मीद करता हूँ आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। बाकी व्यूअर्स अगर आपको रिव्यू पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब मस्ट है। चलें आपको इसी तरह किसी नेक्स्ट रिव्यू में मिलेंगे। Thank you and अल्लाह हाफिज़। ब्यूटी।